हेलो दोस्तों, my YouTube channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Play Store की जो सर्च हिस्टोरी होती है उसे आप कैसे डिलीट कर सकते हो। बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि Play Store की जो सर्च हिस्टोरी उसे कैसे डिलीट किया जाए यहाँ पर। तो Play Store में अपडेट आने के बाद जो थ्री लाइन का ऑप्शन था वो यहाँ से हट चुका है। अब आप कैसे जो सर्च हिस्टोरी होती है यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके की, इसे आप डिलीट करना चाहते हो तो कैसे डिलीट कर पाओगे। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ कि Play Store की सर्च हिस्टोरी कैसे डिलीट किया जाए। तो सबसे पहले आपको Play Store ओपन कर लेना है। Play Store ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर अपने लोगो पर क्लिक करना है। अगर आपका Play Store अपडेट हो चुका है तो आपको यहाँ पर लोगो पर क्लिक करना है। अगर अपडेट नहीं हुआ है तो आपको थ्री लाइन की यहाँ पर ऑप्शन आपको एक मिलता है, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर जो लोगो का ऑप्शन है यहाँ पर उस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर लोगो के ऊपर मैंने लोगो पर क्लिक किया, उसके बाद यहाँ पर ये सारे ऑप्शन यहाँ पर आ जाते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पर ये सारे ऑप्शन आ चुके हैं। सिंपली आपको सेटिंग्स का एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको सबसे ऊपर जो ऑप्शन मिलता है जनरल का, आपको जनरल के ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर जनरल के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, आप देख सकते हो। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है, नीचे देखिए क्लियर लोकल सर्च हिस्टोरी, आप देख सकते हो क्लियर लोकल सर्च हिस्टोरी। तो आपको सिंपली यहाँ पर देख सकते हो ये ऑप्शन आपको मिल चुका है। आपको इस पर क्लिक करना है। आपने इस पर एक बार क्लिक क्लिक कर दिया, इस तरीके से डबल दो तीन बार इस तरीके से टैप कर दीजिएगा। उसके बाद टैप करने के बाद आपको आ जाना है बैक। बैक आने के बाद आप अपने Play Store का सर्च हिस्टोरी ओपन करिएगा। यहाँ से सब कुछ डिलीट हो चुका है। सिर्फ एक क्लिक में आप डिलीट कर सकते हो Play Store में जो आप सर्च किए हो। सबसे पहले आपको यहाँ पर देखिए अपने लोगो पर क्लिक करना है, सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, उसके बाद जनरल पर आना है। जनरल पर आने के बाद यहाँ पर इस पर क्लिक करना है क्लियर लोकल सर्च हिस्टोरी पर। इसके दो बार टैप करिएगा, आपका जो भी आपने सर्च किया होगा Play Store में वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अगले वीडियो में फिर आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।